दोस्तों, आज बारी है ओ हेनरी की एक बहुत ही मज़ेदार कहानी की, जिसका इंग्लिश में नाम है The duplicity of Hargraves, यानी Hargraves ka dhokha. कहानी के जो मेन कैरेक्टर्स हैं, ये Hargraves उनमें से एक है। ये एक थिएटर आर्टिस्ट है और कला की दुनिया में नाम कमाना चाहता है। इसके अलावा दो और मेन कैरेक्टर हैं, जिनमें से एक है मेजर पेंडलटन टॉलबट और दूसरी है उनकी बेटी miss Lydia. Major Pendleton Talbot जो हैं वो उस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं जिनके पुरखे किसी ज़माने में बहुत बड़े राजे महाराजे और जागीरदार टाइप के हुआ करते थे। उनकी पीढ़ी तक आते आते ये सब कुछ वैभव और ऐश्वर्य खत्म हो चुका है, लेकिन फिर भी वो अपने उन पुराने ज़माने की यादों को और उस टाइम के रहन सहन तौर तरीके को भूल नहीं पाते और उससे अपना पीछा नहीं छुड़ा पाते। वर्तमान में सब कुछ खत्म हो जाने के बाद भी वो अपने उसी ज़माने की यादों में डूबे रहते हैं और इस बात की वजह से उनको और उनकी बेटी को इतनी सारी परेशानियां उठानी पड़ती हैं, उसके बावजूद भी वो समझने और संभलने को तैयार नहीं होते। तो उनकी ये हरकतें क्या गुल खिलाती हैं और इसकी वजह से क्या-क्या ड्रामे होते हैं, वो सब आइए सुनते हैं इस मज़ेदार सी कहानी में, जिसका नाम है Hargraves ka dhokha. जब मोबाइल बे के मेजर पेंडलटन टॉलबट और उनकी बेटी मिस लीडिया टॉलबट रहने के लिए वॉशिंगटन आए तो उन्होंने अपने खाने और रहने के लिए वो मकान चुना जो एक बहुत ही शांत छायादार रास्ते से पचास गज पीछे था। ये एक पुराने स्टाइल की ईंटों से बनी बिल्डिंग थी जिसका आंगन लंबे सफ़ेद खंभों पर टिका हुआ था। आंगन में लॉकस्ट और एल्म के पेड़ों की छाया बनी रहती थी। जब फूलों का मौसम होता था तो नीचे की घास पर गुलाबी और सफ़ेद फूलों की जैसे झड़ी सी लग जाती थी। बाड़ और टहलने वाले रास्तों पर ऊंची ऊंची झाड़ियों की कतारें थीं। इस जगह का दक्षिणी स्टाइल और नज़ारा ही टॉलबट बाप बेटे की आंखों को भा गए थे। इस खुशनुमा से निजी boarding house में उन्होंने कमरे ले लिए, जिनमें से एक कमरा मेजर टॉलबट के लिए स्टडी का कमरा भी था। उस समय मेजर टॉलबट एक किताब लिख रहे थे जिसका नाम था Anecdotes and Reminiscences of the Alabama Army Bench and War. किताब बस खत्म होने ही वाली थी और वो इसके लास्ट चैप्टर्स लिख रहे थे। मेजर टॉलबट पुराने दक्षिण के आदमी थे। उनकी नज़रों में वर्तमान में कोई भी रोचकता या अच्छाई नहीं थी। उनका मन सिविल वॉर से पहले के उस दौर में रमता था जब टॉलबट परिवार के पास कपास की खेती के लिए हजारों एकड़ बढ़िया ज़मीन और उसे जोतने के लिए ढेरों गुलाम होते थे, जब उनकी खानदानी हवेली राजसी सत्कार की जगह होती थी और दक्षिण के सारे संभ्रांत परिवार वहां पर मेहमानों के रूप में आया जाया करते थे।
वो सारा दौर अब खत्म हो चुका था, लेकिन मेजर टॉलबट अभी भी उसी दौर में उलझे हुए थे। वो उस दौर से उसका सारा पुराना अभिमान और सम्मान और उसके साथ ही उस ज़माने के कपड़े तक अपने साथ लेकर आए थे। सच में ऐसे कपड़े पिछले पचास साल में कभी शायद किसी ने नहीं पहने होंगे। मेजर टॉलबट लंबे थे, लेकिन जब भी वो किसी का अभिवादन करने के लिए या सम्मान दिखाने के लिए झुकते तो उनके फ्रॉक कोट के कोने फर्श पर झाड़ू लगाते थे। ये पोशाक ये पोशाक वॉशिंगटन को भी हैरान कर देने वाली थी, जिसने काफ़ी अरसा पहले ही दक्षिण के कांग्रेस मेंबर्स के फ्रॉकों और चौड़े किनारे वाले हैटों पर बिदकना छोड़ दिया था। boarding house के एक निवासी ने इस कोट का नाम फादर हबर्ड रख दिया था और ये सचमुच कमर में काफ़ी ऊंचा और घेर में बहुत ही विशाल था। अपने अजीबो-गरीब कपड़ों, चुन्नटदार कमीज और हमेशा एक तरफ को सरकती बो वाली अपनी छोटी काली टाई वाले मेजर पर उस उस boarding house के लोग हंसते भी थे और मेजर को पसंद भी करते थे। boarding house की मालकिन थी मिसेज वार्डमन। वहाँ पर मेजर और उनकी बेटी के अलावा कुछ जवान डिपार्टमेंट क्लर्क भी रहते थे। वो अक्सर उनको उकसाते और उनके सबसे प्यारे टॉपिक पर बोलना शुरू कर देते थे। ये टॉपिक था मेजर की प्यारी साउथ की ज़मीन और वहाँ की परंपराएं और इतिहास। अपनी बातों के दौरान मेजर अपनी किताब एनेक्डोट्स एंड एमिनिसेंसेस से बहुत सारी बातें कोट किया करते थे, लेकिन वो क्लर्क लोग बड़ी ही होशियारी से काम लेते थे कि मेजर को उनकी चालाकी का पता न चल पाए, क्योंकि अड़सठ का होने के बाद भी मेजर अपनी पैनी भूरी आंखों से उनमें से बहादुर से बहादुर युवक का भी बुरा हाल कर सकते थे। मेजर की बेटी मिस लीडिया पैंतीस साल की एक छोटी गोलमटोल लड़की थी। वो अपने बालों को खींचकर और कसकर बांधती थी, जिससे और भी ज़्यादा बड़ी उम्र की लगती थी। वैसे तो वो भी पुराने स्टाइल की थी, लेकिन सिविल वॉर से पहले वाली गरिमा उसके अंदर उतनी बुरी तरह से नहीं झलकती थी जितनी मेजर में। उसके अंदर किफ़ायत से चलने की एक सहज सी समझ थी और परिवार का हिसाब किताब वही देखा करती थी। जब बिल पे करने की बारी आती थी तो सारे आने वालों से वही मिला करती थी। मेजर को खाने और धुलाई के बिलों से बड़ी चिढ़ थी और वो उनको झंझट समझते थे। ये बिल आते भी तो इतनी जल्दी जल्दी थे और इतनी बार बार। मेजर को ये समझ में नहीं आता था कि इन बिलों को एक मुश्त में और किसी सहूलियत वाले टाइम में क्यों नहीं पेश किया जाता और तभी क्यों नहीं अदा किया जाता। जैसे कि ऐसे टाइम में जब उनकी किताब एनेक्डोट्स एंड एमिनिसेंसेस छप जाए और उनके हाथ में उसका पैसा आ चुका हो। मिस लीडिया शांति से अपनी सिलाई के काम में लगी रहती और कहती, जब तक हमारा पैसा चल रहा है हम ऐसे ही देते रहेंगे पापा।
फिर शायद उनको एक मुश्त ही लेना पड़ेगा। मिसेस वार्डमन के ज़्यादातर किराएदार दिन में बाहर ही रहते थे, क्योंकि वो करीब सारे के सारे डिपार्टमेंट क्लर्क या कारोबारी आदमी थे। लेकिन उनमें से एक था जो सुबह से रात तक ज़्यादातर घर पर ही रहता था। इस लड़के का नाम था Henry Hopkins Hargraves. Boarding house में सभी लोग उसको उसके पूरे नाम से बुलाते थे। वो एक बहुत ही पॉपुलर vaudeville थिएटर में काम करता था। vaudeville ने पिछले कुछ सालों में काफ़ी अच्छी रेपुटेशन बना ली थी और मिस्टर Hargraves इतना सुशील और संस्कारी था कि मिसेस वार्डमन को उसे अपने boarding house में किराए पर रखने में कोई आपत्ति नहीं हुई थी। थिएटर में Hargraves एक ऑलराउंडर एक ऑलराउंडर कलाकार के रूप में फेमस था, जो अलग अलग डायलेक्ट्स में एक्टिंग किया करता था। उसे जर्मन, आयरिश, स्वीड और काले चेहरों को पेश करने में महारत हासिल थी, लेकिन वो थोड़े में संतुष्ट होने वाला इंसान नहीं था। उसे उसे बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने की चाह थी और वो अक्सर कहा करता था कि उसकी बड़ी इच्छा थी कि वो कॉमेडी के फील्ड में बहुत आगे तक जाए। इस लड़के को मेजर टॉलबट से पता नहीं क्यों काफ़ी लगाव सा हो गया था। जब भी मेजर अपने दक्षिण के पुराने किस्से शुरू करते या किसी घटना को दोहराते तो Hargraves हमेशा सबसे अधिक ध्यान से सुनता दिखाई देता था। थोड़े समय तक तो मेजर ने Hargraves की उनके पास आने की इन कोशिशों को नज़रअंदाज करने की इच्छा जताई, लेकिन जल्दी ही उस लड़के की मिलनसारिता और मेजर के किस्सों के प्रति उसकी सराहना ने मेजर का दिल जीत लिया। काफ़ी कम समय में ही वो जैसे पुराने दोस्त बन गए। मेजर हर दोपहर के बाद का समय उसे अपनी किताब की स्क्रिप्ट सुनाने के लिए रखते। जब वो उसे किताब में लिखी घटनाएं पढ़कर सुनाते तो Hargraves बिल्कुल सही जगह पर हंसने में कभी नहीं चूकता था। यहाँ तक कि एक दिन उससे प्रभावित होकर मेजर ने Lydia से भी कहा कि Hargraves के अंदर पुराने ज़माने की चीज़ों के प्रति एक बहुत ही संतोषजनक सम्मान है और गज़ब की समझ है। जब उन पुराने दिनों की बातें करने की बारी आती और मेजर टॉलबट लंबे लंबे किस्से सुनाना शुरू करता तो Hargraves जैसे सम्मोहित होकर उसे सुनता रहता। बीते दिनों की बातें करने वाले सारे बुजुर्गों की तरह मेजर को भी हर छोटी से छोटी बात को पूरे विस्तार से बताना बहुत ही पसंद था। पुराने बागान मालिकों के शानदार शाही दिनों का बखान करते समय कई बार वो बीच में रुककर उनका घोड़ा पकड़ने वाले हबशी का नाम या छोटी मोटी घटनाओं की सही तारीख या किसी साल में कपास के गट्ठरों की संख्या याद करने में लग जाते थे। लेकिन Hargraves ऐसे समय में भी कभी बेचैन नहीं होता था और उसकी दिलचस्पी कभी भी खत्म नहीं होती थी। इसके उलट वो उस ज़माने की ज़िंदगी से जुड़े अलग अलग टॉपिक्स पर सवाल भी पूछता रहता था और उसे हर बार तुरंत मेजर के लंबे लंबे जवाब सुनने को मिलते थे।
लोमड़ियों का शिकार, पौसम के डिनर्स, हबशियों के घरों में डांस पार्टीज, प्लांटेशन हॉल में होने वाले फ़ंक्शन, जिनके इनविटेशन 50-50 मील दूर तक भेजे जाते थे। आस पड़ोस में रहने वाले लोगों से कभी कभार के झगड़े, किटी चामर्स को लेकर रैथबोन कलबर्टसन के साथ मेजर की लड़ाई और बाद में किटी चामर्स का साउथ कैरोलिना के किसी थ्वेट से शादी कर लेना, मोबाइल की खाड़ी में प्राइवेट नावों की दौड़ें, अजीब अजीब से विश्वास और अंधविश्वास और पुराने गुलामों के वफादारी के गुण, ये सारे ऐसे टॉपिक थे जिनमें मेजर और Hargraves दोनों ही घंटों तक डूबे रहते थे। कभी कभी रात में जब Hargraves थिएटर में अपना काम पूरा करने के बाद सीढ़ियां चढ़कर अपने कमरे में जा रहा होता तो मेजर अपनी स्टडी वाले कमरे से बाहर आते और झुकते हुए उसे इशारा करके अंदर बुला लेते। अंदर जाने पर Hargraves को एक छोटी सी टेबल सजी हुई मिलती, जिस पर एक खास तरह की बोतल, एक चीनी का बर्तन, कुछ फल और ताज़े हरे पुदीने का एक बड़ा सा गुच्छा रखा होता। हमेशा औपचारिक स्टाइल में सब कुछ करने वाले मेजर टॉलबट कहना शुरू करते, मिस्टर Hargraves, मेरे मन में आया कि शायद तुम्हें तुम्हारे काम की जगह में अपना काम इतना मेहनत वाला लगा होगा कि अब तुम्हें उस चीज़ का मज़ा लेना चाहिए जिसके बारे में एक कवि ने लिखा है, ये थकी हुई प्रकृति को फिर से मधुर स्फूर्ति से भर देने वाला एक मधुर ड्रिंक है, यानी एक दक्षिणी जूलिप। और फिर इसके बाद शुरू हो जाता मेजर द्वारा बड़ी ही नज़ाकत और नफासत से जूलिप बनाने का काम। Hargraves उनको जूलिप बनाते देख ऐसे सम्मोहित हो जाता था मानो उससे बेहतरीन चीज़ उसने दुनिया में कभी देखी ही ना हो। उन्होंने न जाने कितनी बार यह जूलिप बनाकर Hargraves को पिलाया होगा, लेकिन उन्होंने इसके प्रोसेस को कभी भी बदला नहीं। वो बड़ी ही नज़ाकत से पुदीने को कुचलते, बड़ी ही कुशलता से उसमें पड़ने वाली सामग्री का हिसाब रखते, बड़ी ही सतर्कता से गहरी हरी झालर में चमकते सिंदूरी फल वाले मिश्रण को ढांपते और फिर सत्कार और सौम्यता के साथ एक खास तौर से छांट कर चुने हुए जई के स्ट्रॉ को उसकी खनखनाती गहराइयों में डुबो देने के बाद Hargraves को उसे पेश करते। बस इसी तरह से समय बीतता जा रहा था। वॉशिंगटन में करीब चार महीने रह लेने के बाद एक सुबह मिस Lydia को अचानक पता चला कि उनका पैसा करीब करीब खत्म हो चुका था। मेजर की किताब एनेक्डोट्स एंड एमिनिसेंसेस पूरी हो चुकी थी, लेकिन पब्लिशर्स ने सूझबूझ और चतुराई से भरी इस किताब को पता नहीं क्यों हाथों हाथ नहीं लिया था। मेजर की नज़रों में ये एक ऐसा रत्न था जिसकी कीमत लगाई नहीं जा सकती थी और शायद इसीलिए वो इसकी कीमत लगाने को तैयार ही नहीं थे। मोबाइल बे में अभी भी जो उनका एक छोटा सा मकान था उसका भी दो महीनों का किराया अभी बाकी था और इस महीने का खाने का पैसा बस तीन दिनों में उनके ऊपर और चढ़ जाने वाला था। मिस लीडिया ने चिंतित होकर सलाह मशवरे के लिए अपने पिता को बुलाया। पिता ने चकित होते हुए कहा, एक भी पैसा नहीं बचा? जब ऐसी इतनी छोटी छोटी रकम के लिए तुम मुझे बुलाती हो तो मुझे सच में बहुत ही गुस्सा आता है लीडिया। लीडिया बस उनको देखती रही। मेजर ने अपनी जेबें टटोली। उनको दो डॉलर का एक नोट मिला बस, जिसको उन्होंने वापस अपनी छाती वाली पॉकेट में रख लिया। फिर उन्होंने कहा, मुझे इस बारे में तुरंत कुछ करना होगा लीडिया। ज़रा मेहरबानी करके मेरा छाता देना। मैं तुरंत शहर जाऊंगा। हमारे ज़िले के कांग्रेस मेंबर जनरल फुलगम ने मुझे कुछ दिन पहले आश्वासन दिया था कि वो अपने इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल करके मेरी किताब को जल्दी छपवा देंगे। मैं फ़ौरन उनके होटल जाता हूँ और देखता हूँ कि क्या इंतज़ाम हुआ है। मिस लीडिया ने एक उदास मुस्कान के साथ अपने पिता को उनका फादर हबर्ड बंद करते हुए देखा और फिर उसके पिता वहां से चल दिए। हमेशा की तरह उन्होंने दरवाजे पर रुककर झुकते हुए बेटी से विदाई ली। उस शाम वो अंधेरा होने पर लौटे। ऐसा लगता था कि कांग्रेस मेंबर फुलगम उस पब्लिशर से मिले थे जिसके पास मेजर की स्क्रिप्ट पढ़ने के लिए रखी हुई थी। उस पब्लिशर ने कहा था कि अगर सारी घटनाओं को करीब करीब आधा काट छांट दिया जाए, जिससे कि किताब में शुरू से आखिर तक जो प्रेजुडिस भरी बातें भरी हुई थी वो उसमें से हट जाएं, तो उसके बाद वो इसे छापने पर विचार कर सकता है। मेजर बहुत ही गुस्से में थे, लेकिन मिस लीडिया के सामने आते ही उन्होंने अपने आप को फिर से सामान्य कर लिया, क्योंकि ऐसा ना करना उनके तहजीब के नियमों के खिलाफ होता। मिस लीडिया ने कहा, चाहे जो भी हो पिताजी, हमको पैसा चाहिए ही है। आप मुझे वो दो डॉलर दीजिए। मैं आज रात अंकल रैल्फ को तार भेजती हूँ ताकि वो हमें कुछ पैसों की मदद कर सकें। मेजर ने अपनी ऊपरी जेब से एक छोटा सा लिफाफा निकाला और उसे मेज़ पर पटक दिया। फिर धीरे से कहा, शायद ये थोड़ी बेवकूफ़ी हो गई मुझसे, लेकिन रकम इतनी मामूली सी थी कि मैं आज रात के थिएटर के दो टिकट ले आया हूँ। ये एक नया नाटक है युद्ध के ऊपर। मुझे लगा वॉशिंगटन में इसका पहला शो देखकर तुम्हें खुशी होगी। मैंने सुना है कि इस नाटक में साउथ की बहुत ही अच्छी तस्वीर पेश की गई है। मैं खुद भी इसे देखना चाहता हूँ। मिस लीडिया ने खामोश निराशा में अपने हाथ खड़े कर दिए। अब जब टिकट खरीद ही लिए गए थे तो उनका इस्तेमाल तो किया ही जाना था। इसीलिए उस शाम जब वो थिएटर में बैठे लाइव म्यूजिक सुन रहे थे तो मिस लीडिया ने भी अपनी परेशानियों को थोड़ी देर के लिए पीछे छोड़ दिया। मेजर ने बेदाग कपड़े पहने हुए थे। उनका वो असाधारण सा कोट सिर्फ वहां से दिखाई दे रहा था जहां उसके बटन कसकर बंद थे।
उनके सफ़ेद बाल सलीके से संवारे हुए थे और वो सचमुच काफ़ी अच्छे और ख़ास दिखाई दे रहे थे। थोड़ी देर म्यूज़िक बजने के बाद नाटक अ मैग्नोलिया फ्लावर का पहला अंक शुरू हुआ। पर्दा उठा और एक आम से दक्षिण के बागान का सीन सामने नजर आया। मेजर टॉलबट के मन में दिलचस्पी पैदा हुई। तभी मिस लीडिया ने उनको टोकते हुए चौंक कर कहा, अरे ये देखिए। फिर उसने अपने हाथ में रखे नाटक के प्रोग्राम वाले पर्चे की तरफ इशारा किया। मेजर ने अपना चश्मा लगाया और पात्रों के नाम वाली लाइन में उस नाम को पढ़ा जिस पर लीडिया की उंगली रखी हुई थी। कर्नल वेबस्टर कैलहून का रोल कर रहा है एच हॉपकिंस Hargraves. अरे ये तो हमारा Hargraves है। वो इतने टाइम से जो कॉमेडी वाला रोल करना चाहता था उसमें ये उसका पहला परफॉर्मेंस होगा। मैं उसके लिए बहुत ही खुश हूँ, मेजर ने कहा। लेकिन नाटक के पहले भाग में उनको कर्नल वेबस्टर कैलहून के दर्शन नहीं हुए। दूसरे अंक में जाकर कर्नल साहब का मंच पर पदार्पण हुआ। उसके आते ही मेजर टॉलबट की नाक से एक जोर की सांस खींचने की आवाज़ निकली। उन्होंने कर्नल के कैरेक्टर को घूर कर देखा और फिर जैसे वो अपनी सीट में जड़ हो गए। मिस लीडिया के मुंह से भी एक अजीब सी आवाज़ निकली और उसने अपने हाथ में पकड़े कार्यक्रम वाले कागज़ का भुरता बना दिया, क्योंकि सामने स्टेज पर जो कर्नल कैलहून नज़र आ रहा था वो हूबहू मेजर टॉलबट की नकल था, जैसे मटर का एक दाना दूसरे की तरह होता है। लंबे पतले सफ़ेद घुंघराले बाल, तोते जैसी नाक, सिकुड़न वाला चौड़ा कमीज, पतली टाई जिसकी बो एक कान के पास थी, सारी चीज़ों की बिल्कुल डिट्टो नकल की गई थी। और ऊपर से कोढ़ में खुजली था मेजर का वो अनोखा कोट जिसे सब फादर हबर्ड कहते थे। कर्नल कैलहून ने बिल्कुल हूबहू मेजर जैसा ही कोट पहना हुआ था। ऊंचे कॉलर वाला, फूला हुआ, छोटी कमर वाला, खूब सारे घेर वाला, पीछे के मुकाबले सामने से एक फुट ज़्यादा लटकने वाला। ये कोट और किसी नमूने से बन ही नहीं सकता था। इसके बाद मेजर और मिस लीडिया इस तरह से वहां पत्थर की मूर्ति बने बैठे रहे जैसे किसी ने उन्हें हिप्नोटाइज कर दिया हो, और नालायक Hargraves को मेजर की नकल करते देखते रहे। मिस्टर Hargraves ने उन सारे मौकों का बड़ा ही अच्छा इस्तेमाल किया था जो पिछले कई दिनों से उसको मिल रहे थे। उसने मेजर की बोली, उसके लहजे, उसके उच्चारण, बोलने, चलने, उठने बैठने के तरीके और आडंबर से भरे उसके व्यवहार और छोटी से छोटी हरकतों को भी बिल्कुल हूबहू नकल किया था और ऊपर से स्टेज पर उनको थोड़ा और ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर भी पेश किया था। और जब उसने झुककर मेजर के स्टाइल में वो अभिवादन किया जिसको मेजर अपने सारे अभिवादनों में बेस्ट समझते थे, तब दर्शकों की तरफ से तालियों की गड़गड़ाहट गूंज उठी। मिस लीडिया बिल्कुल पत्थर की मूर्ति बनी बैठी थी। अपने पिता की तरफ देखने की उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी। कभी कभी वो उनके पास रखे अपने हाथ को अपने गाल पर रख लेती थी, मानो उस मुस्कुराहट को छिपाने की कोशिश कर रही हो, जिसे वो उस नाटक को पसंद ना करने के बावजूद भी पूरी तरह से दबा नहीं पा रही थी। और नाटक के तीसरे भाग में तो हद ही हो गई। Hargraves की धृष्टता इस भाग में अपने पूरे चरम पर पहुंच गई। इस दृश्य में कर्नल कैलहून कुछ पड़ोसियों का स्वागत सत्कार अपने घर पर करता हुआ नजर आ रहा था। वो स्टेज के बीचों बीच एक टेबल के पास खड़ा था। उसके कुछ दोस्त उसके आसपास जमा थे। वो अब मैग्नोलिया फ्लावर का एक बहुत ही मशहूर उल जलूल मोनोलॉग बोल रहा था, जिसकी नकल करना बिल्कुल असंभव था। साथ ही वो अपने मेहमानों के लिए जूलिप भी बना रहा था। मेजर टॉलबट ने चुपचाप बैठे हुए लेकिन गुस्से से उबलते हुए अपनी सबसे बेहतरीन कहानियों को दोहराए जाते सुना और ये भी देखा कि किस तरह से उनकी थ्योरीज और शौकों को विस्तार देकर आगे बढ़ाया गया और किस तरह से एनेक्डोट्स एंड एमिनिसेंसेस के उनके सपने को बढ़ा चढ़ाकर और तोड़ मरोड़ करके स्टेज पर लोगों के सामने परोसा गया। ये मोनोलॉग जूलिप बनाने की कला पर एक अजीब, मज़ेदार और लंबे भाषण के साथ समाप्त हुआ, जिसमें जूलिप बनाकर भी दिखाया गया। मेजर टॉलबट के नाजुक लेकिन आडंबर से भरे विज्ञान को बड़ी ही बारीकी से स्टेज पर पेश किया गया। एक हजारवां हिस्सा भी ज्यादा दबाव लगा दिया सज्जनों, तो आपके हाथ इस स्वर्ग जैसे पौधे की खुशबू की जगह बस इसका कड़वापन ही आएगा। बड़े ही अदा से लहराते हुए जब Hargraves ने ये डायलॉग बोला तो दर्शकों ने ज़बरदस्त वाहवाही दी। इस कैरेक्टर को इतने सटीक ढंग से और इतने कॉन्फिडेंस के साथ निभाया गया था कि लोग नाटक के बाकी कैरेक्टर्स को जैसे भूल ही गए। बार बार नाम पुकारे जाने के बाद Hargraves पर्दे के आगे आया और उसने झुककर लोगों का अभिवादन किया। उसका बच्चों जैसा चेहरा कामयाबी की चमक से लाल हो रहा था। आखिरकार मिस लीडिया ने घूमकर अपने पिता को देखा। उनके पतले नथुने किसी मछली के गिल्स की तरह फूल पिचक रहे थे। उन्होंने वहां से उठने के लिए अपने दोनों कांपते हुए हाथ अपनी कुर्सी के हत्थों पर रख दिए। फिर उन्होंने कहा, हम यहाँ से अभी जाएंगे लीडिया। ये एक बहुत ही घिनौनी और नापाक हरकत है। इससे पहले कि वो उठ पाते, लीडिया ने उनको वापस कुर्सी पर बैठा दिया।
आप पागल हो गए हैं क्या पापा? हम सबके जाने तक रुकेंगे। क्या आप अपना असली कोट दिखाकर नकल का ऐड करना चाहते हैं? एक शब्द भी मत बोलिए। और इस तरह दोनों बाप बेटी आखिर तक वहीं बैठे रहे। Hargraves अपनी कामयाबी की वजह से ही शायद रात देर तक सो नहीं पाया होगा, क्योंकि अगले दिन वो ना तो नाश्ते पर नजर आया और ना ही लंच पर। तीसरे पहर करीब तीन बजे उसने मेजर टॉलबट की स्टडी का दरवाज़ा खटखटाया। मेजर ने दरवाज़ा खोला और वो अंदर दाखिल हो गया। उसके हाथ सुबह के अखबारों से भरे हुए थे। वो अपनी जीत के एहसास से इतना भरा हुआ था कि उसे मेजर के चेहरे पर छाया गुस्सा नजर ही नहीं आया। उसने बड़े ही आनंद से कहना शुरू किया, पिछली रात तो मैं छा गया मेजर। मुझे अपना टैलेंट दिखाने का मौका मिला और मैंने बहुत ही बढ़िया परफॉर्म किया। जरा देखिए पोस्ट अखबार ने क्या लिखा है। पुराने जमाने के दक्षिण के रहने वाले कर्नल के सारे बाहरी आडंबर, उनकी सन की वेशभूषा, उनके अजीब मुहावरे और जुमले, उनके जर्जर हो चुके पारिवारिक अभिमान और उनके दयालु दिल और प्यारी सादगी को मिस्टर Hargraves ने जिस तरह से पेश किया है वो इस नाटक का बेस्ट परफॉर्मेंस है। कर्नल कैलहून ने जो कोट पहना वो अपने आप में बहुत ही विलक्षण है। मिस्टर Hargraves ने तो अपने दर्शकों को जैसे जीत ही लिया है। अब बताइए मेजर, पहली बार कॉमेडी करने वाले के हिसाब से आपको ये कैसा लग रहा है? मेजर ने बहुत ही ठंडी आवाज़ में उत्तर दिया, मुझे ये सम्मान मिला था कल रात को आपके इस बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस को देखने का। मिस्टर Hargraves का सारा जोश जैसे ठंडा पड़ गया। वो बेचैन दिखाई देने लगा। आप वहां पर थे थिएटर में? मुझे पता नहीं था आपको थिएटर का शौक है। ओह मेजर टॉलबट, आप प्लीज़ नाराज़ मत होइए। मैं मानता हूँ कि मुझे आपसे बहुत कुछ ऐसा मिला जिसके कारण मैं उस रोल को इतनी अच्छी तरह से निभा पाया, लेकिन आप जानते हैं वो बस एक नकल थी। मैं आपका अपमान नहीं करना चाहता था और जिस तरह से दर्शकों ने उसे हाथों हाथ लिया वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। उस थिएटर के आधे से ज़्यादा दर्शक दक्षिण के ही रहने वाले हैं और उन्होंने इस चीज़ को स्वीकार किया है। मेजर पर इन सारी बातों का कोई असर नहीं हुआ। मिस्टर हॉपकिंस Hargraves, तुमने मेरा अपमान किया है और इस चीज़ को माफ़ नहीं किया जा सकता। एक इंसान के रूप में तुमने मेरा मजाक उड़ाया है, मेरे साथ भयंकर विश्वासघात किया है और मैं जो तुम्हारा सत्कार करता था तुमने उसे मिसयूज किया है। मुझे लगता है तुम्हें जरा भी ये पता नहीं है कि सज्जनता क्या होती है या क्या होनी चाहिए। अगर मैं जवान होता तो तुम्हें इसी वक्त युद्ध के लिए ललकारता, लेकिन मैं बूढ़ा हूं, इसलिए तुमसे सिर्फ इतना कहता हूं कि अभी इस कमरे से बाहर निकल जाओ। Hargraves इस बात पर बड़ा ही हैरान सा नजर आया, जैसे बुजुर्ग आदमी की बातों का पूरा मतलब समझ ही नहीं पाया हो। उसने खेद प्रकट करते हुए कहा, मुझे वाकई बहुत अफसोस है कि आप नाराज़ हो गए हैं। यहाँ पर हम चीज़ों को उस तरह से नहीं देखते जैसे आप लोग देखते हैं, बल्कि मैं तो बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ जो स्टेज पर अपने कैरेक्टर को देखने के लिए आधा थिएटर तक खरीद लेते हैं ताकि दर्शक उनको पहचाने। वो एलाबामा के नहीं होंगे, मेजर ने रूखेपन से कहा। जी हाँ मेजर, शायद नहीं होंगे, लेकिन मेरी याददाश्त काफ़ी अच्छी है और इसीलिए मैं आपको आपकी खुद की लिखी हुई किताब की कुछ लाइनें यहाँ सुनाना चाहूँगा। उन लाइनों में तो आपके विचार ऐसे नहीं थे। जहाँ तक मुझे याद है, मिलेजविल में हुई एक दावत में स्वागत के जवाब में आपने ये शब्द कहे थे जिनको छापने का आप इरादा रखते हैं। आपने कहा था, उत्तर के रहने वालों में कोई भी भावनात्मकता या गर्मजोशी नहीं होती, सिवाय इसके कि भावनाओं को उनके अपने कमर्शियल फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जा सके। वो बिना गुस्सा हुए अपना या अपने प्यारे लोगों का कोई भी अपमान सहन कर लेते हैं, अगर उससे उनको पैसों का कोई नुकसान ना होता हो तो। वो दान तो उदारता से देते हैं, लेकिन उसका ऐलान गाजे बाजे के साथ करना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि उसको पट्टियों पर छपवा कर रखा जाए। तो मेजर टॉलबट, आपको क्या लगता है, कल रात आपने कर्नल कैलहून की जो तस्वीर देखी उसके मुकाबले ये तस्वीर ज़्यादा बेहतर है? मेजर ने त्योरियां चढ़ाते हुए कहा, ये सारी बातें निराधार नहीं हैं। जब पब्लिकली कोई बात कही जाती है तो उसमें थोड़ी छूट तो लेनी ही पड़ती है। अच्छा, और पब्लिक एक्टिंग जब की जाती है तो उसमें छूट की ज़रूरत नहीं होती है मेजर? Hargraves ने उल्टा सवाल किया, लेकिन मेजर भी अपनी बात से पीछे हटने को तैयार नहीं था। जी नहीं, बात ये नहीं है। ये एक अच्छे खासे जीते जागते इंसान के ऊपर व्यंग्य किया गया है। मैं इसे नज़रअंदाज करने वाला नहीं हूं मिस्टर, समझ गए? Hargraves ने मुस्कान बिखेरते हुए कहा। मेजर टॉलबट, आप मुझे समझने की कोशिश कीजिए प्लीज़। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मैंने कभी सपने में भी आपका अपमान करने की नहीं सोची। असल में ये मेरा पेशा है। मैं जिन लोगों के संपर्क में आता हूँ उनके व्यवहार में जो चीज़ मुझे अच्छी लगती है वो मैं उनसे ले लेता हूँ और उसे मंच पर लौटा देता हूँ। लेकिन अगर आपको ये चीज़ पसंद नहीं आई तो हम इसे यहीं पर छोड़ देंगे। हम कुछ महीने काफ़ी अच्छे दोस्त रहे हैं और मैं फिर से एक और बात कहकर आपको नाराज़ करने का जोखिम उठा रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि आपको पैसों की तंगी है। आप इस बात से परेशान ना होइए कि मुझे कैसे पता चला। boarding house जैसी जगह में ऐसी बातें छिपी नहीं रहती हैं। मैं चाहता हूँ कि मैं आपको इस परेशानी से निकालूं। मैं भी कई बार ऐसे हालातों में रह चुका हूँ, इसलिए इन परेशानियों को अच्छी तरह से समझ सकता हूँ। इस पूरे सीज़न में मुझे काफ़ी अच्छा पैसा मिला है और मैंने उसमें से कुछ पैसा बचाया भी है। आप आराम से 200 डॉलर या उससे ज़्यादा ले सकते हैं जब तक कि आपको कोई और मदद नहीं मिल जाती। मेजर ने फुर्ती से हाथ ऊपर किया और बोला, रुक जाओ लड़के, लगता है मेरी किताब में सही लिखा है। तुमको लगता है कि तुम्हारे पैसे से वो सारे घाव भर जाएंगे जो तुमने मेरे सम्मान पर लगाए हैं? मैं कैसे भी हालात में किसी मामूली जान पहचान वाले से कर्जा नहीं ले सकता। और जहां तक तुम्हारी बात है तो हमने अभी तक जिन हालातों पर बातचीत की है उनके एवज में तुमसे पैसे लेने की बजाय मैं भूखा मर जाना पसंद करूंगा। मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी की अभी यहां से निकल जाओ। Hargraves ने इसके बाद कुछ नहीं कहा और वहां से चला गया। बाद में जैसा कि मिसेज वार्डमन ने खाने की मेज़ पर बताया, वो उसी दिन boarding house को छोड़कर शहर में उस थिएटर के पास किसी जगह रहने चला गया जहां मैग्नोलिया फ्लावर की एक हफ्ते की बुकिंग थी। मेजर टॉलबट और मिस लीडिया की हालत अब चिंताजनक थी। वॉशिंगटन में कोई भी ऐसा इंसान नहीं था जिससे मेजर टॉलबट अपना सम्मान बचाते हुए कर्ज की मांग कर सकते। मिस लीडिया ने अंकल रैल्फ को चिट्ठी भी लिखी थी, लेकिन उस रिश्तेदार के खुद के हालात देखते हुए ये पक्का नहीं था कि वो इनकी कोई मदद कर पाएंगे। विवश होकर मेजर को मिसेज वार्डमन से पैसा देने में हो रही देरी के लिए माफ़ी मांगनी पड़ी और उन्होंने कहा कि उनको उनके पुराने मकान का किराया मिलने में थोड़ी देरी हो रही है, जिसके कारण वो उनका किराया नहीं चुका पा रहे। और फिर कुछ दिनों के बाद अचानक एक बड़े ही अप्रत्याशित तरीके से उनको अपनी इस मुसीबत से मुक्ति मिल गई। एक दिन तीसरा पहर चढ़ जाने पर दरवाजे पर रहने वाली सेविका ने ऊपर आकर बताया कि कोई बुजुर्ग हबशी मेजर टॉलबट से मिलना चाहता है। मेजर ने कहा कि उसे उनकी स्टडी में भेज दिया जाए। कुछ पल बाद ही एक बूढ़ा काला आदमी उनके दरवाजे पर हाजिर हो गया। उसका हैट उसके हाथ में था और उसने एक पैर से दूसरे पैर को खुजाते हुए सिर झुकाकर मेजर का अभिवादन किया। वो काले रंग का एक फूला हुआ सूट पहने था। उसके बड़े खुरदुरे जूते बुरी तरह से चमक रहे थे। उलझे हुए बाल करीब करीब सफ़ेद थे। ये लगभग मेजर टॉलबट की ही उम्र का आदमी था। आते ही उसने कहा, मैं जानता हूँ आप मुझे नहीं पहचानते मास्टर पेंडलटन। मेजर बात करने के इस पुराने जाने पहचाने स्टाइल पर एकदम से उठे और आगे आए। इसमें कोई संदेह नहीं था कि ये बागानों वाले ज़माने का कोई बूढ़ा हबशी था, लेकिन वो सब लोग तो तितर बितर होकर दूर दूर चले गए थे। तो फिर ये कौन था और कहाँ से आ गया था? मेजर इस आवाज़ या चेहरे को पहचान नहीं पा रहे थे। उन्होंने कहा, मैंने आपको पहचाना नहीं, क्या आप बताएंगे कि आप कौन हैं? अरे मास्टर पेंडलटन, क्या आपको सिंडी के मोस की याद नहीं है जो लड़ाई के फौरन बाद चला गया था? अपने माथे को अपनी उंगलियों से रगड़ते हुए मेजर ने कहा, जरा रुको, सिंडी का मोस, हाँ याद आया, तुम घोड़ों का काम करते थे, घोड़े फेरते थे। हाँ हाँ, अब मुझे सब कुछ याद आ गया। युद्ध के बाद तुमने अपना नाम मिशेल रख लिया था और तुम पश्चिम में नेब्रास्का चले गए थे, है ना? बुजुर्ग हबशी के चेहरे पर आनंद की मुस्कान आ गई। जी हाँ साहब, बिल्कुल वही, बिल्कुल ठीक, नेब्रास्का, मैं वही हूँ, मॉस मिशेल, बुजुर्ग अंकल मॉस मिशेल, यही कहकर बुलाते हैं अब वो मुझे। मेरे बुजुर्ग मालिक, आपके पिताजी ने मुझे खच्चरों का एक जोड़ा दिया था जब मैं जा रहा था, ताकि मैं उससे एक नई शुरुआत कर सकूं। आपको उन खच्चरों की याद है मास्टर पेंडल्टन? मेजर ने जवाब दिया, नहीं, मुझे तो याद नहीं आ रहा। तुम तो जानते ही हो, लड़ाई के पहले साल में ही मेरी शादी हो गई थी और मैं फॉलेंसबी में रह रहा था। लेकिन तुम बैठ जाओ अंकल मॉस, तुमसे मिलकर मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है और मैं उम्मीद करता हूँ कि अब तुम शायद कुछ खुशहाल हो गए होंगे। अंकल मॉस एक कुर्सी पर बैठ गया और उसने अपना हैट सावधानी से उतार कर ज़मीन पर रख दिया। जी हाँ साहब, इधर तो मैं काफ़ी मशहूर हो गया हूँ। जब मैं पहली बार नेब्रास्का गया था तो लोग उन खच्चरों को देखने के लिए मुझे घेर कर खड़े हो गए थे। नेब्रास्का में उन्होंने वैसे खच्चर कभी देखे ही नहीं थे। मैंने उनको तीन सौ डॉलर में बेच दिया साहब जी, तीन सौ डॉलर में। फिर मैंने लोहार की दुकान खोल ली और फिर मैंने थोड़ा पैसा कमाया और थोड़ी ज़मीन भी खरीद ली। मेरी औरत के सात बच्चे हुए साहब जी, सारे के सारे मज़े में हैं, बस उनमें से दो मर गए थे। चार साल पहले मेरी ज़मीन के पास रेल की लाइन आई और वहाँ पर बस्ती बन गई। और जानते हैं साहब जी, अंकल मॉस के पास अब ग्यारह हजार डॉलर कीमत की नकदी, जायदाद और ज़मीन भी है। मेजर ने दिल से कहा। ये सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई अंकल मॉस, वाकई बहुत खुशी हुई। और आपकी वो नन्ही सी बिटिया मास्टर पेंडल्टन, जिसको आप मिस लिडी कहकर बुलाते थे, वो तो अब बहुत बड़ी हो गई होगी ना, पहचान में भी नहीं आती होगी। मेजर ने दरवाजे पर जाकर आवाज़ दी, लीडिया बेटी, ज़रा यहाँ आना। मिस लीडिया अपने कमरे से वहाँ आई। वो काफ़ी बड़ी और थोड़ी चिंतित नज़र आ रही थी। ये देखिए, क्या कहा था ना मैंने, मैं जानता था वो बच्ची अब खूब बड़ी हो गई होगी साहब जी। अंकल मोस की याद है बिटिया तुमको? लीडिया को कुछ समझ में नहीं आया। मेजर ने उसे बताया, ये अंकल मोस हैं लीडिया, जब तुम दो साल की थी तभी वो सनीमीड से चले गए थे। लीडिया ने कहा, देखिए अंकल मॉस, अगर मैं उस वक्त इतनी छोटी थी तो आप मुझसे ये उम्मीद कैसे रखते हैं कि मैं आपको याद रखूंगी? लेकिन आपसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई, भले ही मैं आपको याद ना कर पा रही हूँ। और ये बात वाकई सच थी कि वो बहुत खुश थी और मेजर भी। इतने समय के बाद कोई तो जीता जागता इंसान आया था उनको उनके सुखी अतीत से जोड़ने के लिए। तीनों बैठकर पुराने ज़माने की ढेरों बातें करते रहे। बागान के दिनों और दृश्यों को याद करते समय मेजर और अंकल मोस कभी एक दूसरे की गलती सुधारते और कभी एक दूसरे को टोकते।
यूं ही पता नहीं कितना समय बीत गया। मेजर ने अंकल मॉस से पूछा कि वो अपने घर से इतनी दूर किस लिए आए थे। उसने बताया, इस शहर में एक बैप्टिस्ट सम्मेलन हो रहा है और अंकल मॉस उसमें रिप्रेजेंटेटिव बनकर आया है। मैंने कभी धर्म का उपदेश तो नहीं दिया साहब जी, लेकिन मैं अपने चर्च में बहुत सयाने आदमियों में गिना जाता था और अपना खर्चा भी खुद उठा सकता था, बस इसीलिए उन्होंने मुझे भेज दिया। और आपको ये कैसे पता चला अंकल कि हम लोग वॉशिंगटन में हैं? मिस लीडिया ने पूछा। अरे बिटिया, जिस होटल में मैं रुका हूँ ना, वहाँ पर एक हबशी काम करता है जो मोबाइल बे का रहने वाला है। उसी ने मुझे बताया कि उसने मास्टर पेंडल्टन को यहाँ इस boarding house से एक दिन सुबह निकलते देखा था और इसीलिए मैं यहाँ तुरंत आ गया। असल में जिस कारण से मैं यहाँ मिलने आया हूँ आप लोगों से, वो ये है कि मैं अपनी तरफ के लोगों से तो मिलना चाहता ही था, लेकिन साथ ही मुझे मास्टर पेंडल्टन का कर्जा भी तो उतारना था। मेरा कर्जा? कौन सा कर्जा? मेजर ने चकित होते हुए कहा। अरे वही तो साहब, तीन सौ डॉलर का। जब मैं वहां से चला था तो बड़े मालिक ने मुझसे कहा था, इन खच्चरों को ले जाओ मॉस, और अगर कभी इस लायक हो जाओ तो मुझे इनके पैसे दे देना। यही कहा था उन्होंने साहब जी। अब लड़ाई में बड़े मालिक खुद मोहताज हो गए थे, लेकिन अब वो तो चले गए, तो इसलिए मैं मास्टर पेंडल्टन का कर्जदार हो गया, तीन सौ डॉलर का कर्जदार। और अंकल मॉस अब इस लायक हो गया है कि वो अपना कर्जा चुका सकता है। जब रेल वालों ने मेरी ज़मीन खरीदी थी ना साहब जी, तभी मैंने उन खच्चरों के पैसे अलग रख दिए थे। आप गिन लीजिए साहब जी। मेजर टॉलबट की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने अंकल मॉस का हाथ पकड़ लिया और दूसरा हाथ उसके कंधे पर रख दिया। फिर कांपती आवाज़ में उन्होंने कहा, मेरे वफादार बुजुर्ग खिदमतगार, मुझे तुमसे ये कहने में कोई हर्ज नहीं कि तुम्हारे मास्टर पेंडल्टन दुनिया में अपना आखिरी डॉलर भी एक हफ्ते पहले खर्च कर चुके हैं। अगर हम सही हालत में होते तो शायद ऐसा नहीं करते, लेकिन अब हम ये पैसा ज़रूर लेंगे अंकल मॉस, क्योंकि ये एक तरह से पुरानी हुकूमत की वफादारी और खिदमत का भुगतान है, उसकी निशानी है। लीडिया मेरी बच्ची, अंकल मॉस से ये पैसे ले लो और इनको कैसे खर्च करना है ये मेरी बजाय तुम ज़्यादा अच्छी तरह से जानती हो। अंकल मॉस ने भी कहा, ले लो बिटिया, ये पैसा तुम्हारा ही है, ये टॉलबट लोगों का पैसा है। और फिर वो पैसा ले लिया गया। अंकल मॉस के जाने के बाद मिस लीडिया खूब रोई खुशी के मारे, और मेजर ने अपना मुंह एक कोने की तरफ घुमा लिया और धुआंधार अपना पाइप पीने लगे। आने वाले दिनों में टॉलबट बाप बेटी का अमन चैन वापस लौट आया। मिस लीडिया के चेहरे पर से चिंता गायब हो गई। मेजर एक नए फ्रॉक कोट में नजर आने लगे और एक दूसरे पब्लिशर ने एनेक्डोट्स एंड एमिनिसेंसेस की कॉपी पढ़ी और उसे ये लगा कि थोड़ा बहुत इधर उधर बदलाव करके और कुछ हिस्सों को काट छांट करके वो इसे सचमुच एक बढ़िया और बिकने लायक किताब बना सकता था। कुल मिलाकर सारी स्थिति अब सुविधाजनक हो गई थी और दोनों बाप बेटे के मन में नई नई उम्मीदों का संचार होने लगा था। उनकी किस्मत इस तरह से जागने के करीब एक हफ्ते बाद एक नौकरानी मिस लीडिया के लिए एक पत्र लेकर उसके कमरे में आई। पोस्ट ऑफिस की स्टैंप से पता चल रहा था कि वो चिट्ठी न्यूयॉर्क से आई थी। उसे देखकर मिस लीडिया को थोड़ी हैरानी हुई क्योंकि वो वहाँ किसी को नहीं जानती थी। वो अपनी मेज़ के पास बैठ गई और कैंची से पत्र को खोलकर पढ़ने लगी। पत्र में लिखा था, डियर मिस टॉलबट, मुझे लगा आप मेरी खुशनसीबी के बारे में जानकर खुश होंगी। मुझे अब मैग्नोलिया फ्लावर नाटक में कर्नल कैलहून का रोल निभाने के लिए न्यूयॉर्क की एक स्टॉक कंपनी से हर हफ्ते 200 डॉलर का ऑफर मिला है और मैंने उसे स्वीकार भी कर लिया है। मैं आपको कुछ और भी बताना चाहता हूँ। बेहतर होगा कि आप इस बारे में मेजर टॉलबट को कुछ ना बताएं। उन्होंने इस कैरेक्टर को स्टडी करने में जो मेरी मदद की थी और उसको लेकर उनका जो मूड खराब हुआ था, उसके लिए उनकी भरपाई कुछ करने के लिए मैं काफ़ी चिंतित था। उन्होंने तो मुझे ऐसा करने नहीं दिया, लेकिन फिर भी मैंने अपने तरीके से इस काम को कर दिया। तीन सौ डॉलर बचाने में मुझे ज़रा भी परेशानी नहीं हुई। आपका Henry Hopkins Hargraves. और हाँ, मेरा अंकल मॉस वाला रोल कैसा रहा? तभी वहाँ से निकलते हुए मेजर टॉलबट ने मिस लीडिया का दरवाज़ा खुला हुआ देखा और वो रुक गए। उन्होंने पूछा, आज सुबह हमारी कोई डाक आई है क्या लीडिया बेटी? मिस लीडिया ने उस पत्र को फुर्ती से अपनी ड्रेस की तह में छुपा लिया और फिर बोली, जी हाँ पिताजी, मोबाइल क्रॉनिकल आया था, मैंने उसे आपके कमरे में मेज़ पर रख दिया है। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और जितनी राय शेयर करें उससे ज़्यादा प्लीज़ वीडियो को शेयर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा।